नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित यादव मौजूद हूँ गाजीपुर बॉर्डर पर और लगातार गाजीपुर बॉर्डर से किसान आंदोलन की तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ। लेकिन आज हमारे साथ यहाँ पे जो SSC GD के छात्र हैं वो मौजूद हैं और प्रदेश सचिव पवनीश यादव, छात्र सभा के प्रदेश सचिव पवनीश यादव भी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे भी कुछ बात करेंगे पहले, लेकिन छात्रों से बात करते हैं। उड़ीसा के सभी छात्र हमारे साथ मौजूद हैं, इन सभी से बात करेंगे कि कितने उड़ीसा के छात्र यहाँ गाजीपुर बॉर्डर पर मौजूद हैं, कितने और कोई आ रहा है या नहीं आ रहा है और क्या समस्या वहाँ पे अपने क्षेत्र में, अपने राज्य में क्या किसी से बातचीत हुई। सर पहले तो अपना नाम बताएं और कितने लोग हैं उड़ीसा से?
मेरा नाम है नलिनीकांत महाराणा फ्रॉम उड़ीसा।
हम्म,
हमारे पास अभी भी पैंतालीस बंदे हैं उड़ीसा से, गाजीपुर बॉर्डर पे।
यहाँ पे गाजीपुर। हम्म,
हम लड़ाई करने के लिए आ रहे थे, लेकिन अभी तक भी सोल्यूशन नहीं हुई।
हम्म।
उम्मीद है कि हो पाएगा। और हम अब
मैं सुन रहा हूँ कि और भी लोग आ रहे हैं, अलग-अलग राज्य से आ रहे हैं, कोई जम्मू कश्मीर से आ रहे हैं, उड़ीसा से भी क्या और लोग आ रहे हैं क्या?
हाँ, उड़ीसा से भी और भी दस पंद्रह आ रहे हैं, उनके बाद भी और भी बंदे हैं वो आ सकते हैं।
हम्म,
और जो समस्या है इसलिए लड़ाई करना चाहते हैं और क्या करें। और ऐसे भी हम मजबूरी होते हैं, परेशानियाँ में परेशानियाँ झेल रहे हैं।
हम्म।
और
सर यहाँ आने से पहले, क्योंकि जनवरी में आया रिजल्ट आपका, चौदह फरवरी को आप लोग दिल्ली आए, उससे पहले क्या अपने राज्य में आपने किसी से बात करके देखी कि क्या समाधान हो सकता है?
हाँ, देखिए ये सेंटर की भर्ती है, इसलिए राज्य में ज़्यादातर कुछ नहीं हो, राज्य के लोग मतलब राज्य के मंत्री कुछ साहाଯ୍य नहीं कर पाते हैं। और जब हम राज्य में मंत्री से गए, उन्होंने कहा कि आप दिल्ली जाओ, वहाँ से आपका समाधान हो जाएगा। लेकिन यहाँ आके हम सारे मंत्रियों के दरवाज़ा खटखटाए, लेकिन कोई हमारी बात नहीं सुनने के लिए तैयार है, सुनने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। तो हम इसे क्या करें? और जब प्रोटेस्ट के लिए भी हम जहाँ भी जा रहे थे ना, हमारे ऊपर दो तीन बार भी लाठीचार्ज हो, हुआ है, तो हम क्या करें बताओ।
तो आप बताएं कि क्योंकि हमने भी देखा तस्वीरें सारी, SSC, SSC के ऑफिस के सामने की तस्वीरें हमने देखी, JantarMantar की तस्वीरें हमने देखी, तो जब उससे भी कुछ नहीं हो रहा तो आपकी आगे की क्या तैयारी, किस तरीके से लड़ाई लड़ी जाएगी, किस तरीके से लड़ाई जीती जाएगी?
देखिए, लड़ाई की बात यह है कि अगर परेशानी होती है तो लड़ाई होती है, और अंदर में जुनून हो, होता है तो क्या लड़ाई करके हम जीत, हमें लड़ाई करनी और जीतना भी है। हाँ, तो पिछली देखिए ये सरकार तंत्र बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। पिछली सोलह तारीख को हम SSC ऑफिस के भी घेराव करे, जिसने जिसने सारी भर्ती निकाली, सारी प्रोसेस की कंप्लीट कर ली, जब हमें उसके पास गए उन्होंने ये बता दिया कि हमारे पास हमारे पास कुछ नहीं है, हम कुछ नहीं कर सकते हैं। हम्म, जबकि सारी की सारी टेस्ट उन्होंने लिए हैं, सारी की सारी प्रक्रिया उनसे ही करवा जाते हैं। अब उन्होंने मना कर दिया कि कुछ नहीं हो सकता है। और देखिए, देश की जब चुनाव होता है ना, जब जब किसी किसी नेता की मौत हो जाती है तो उसके रिगार्डिंग जो कुछ जल्द मतलब एक महीना दो महीने के अंदर उसका जगह भरा दिया जाता है, वेटिंग लिस्ट बना के, वेटिंग लिस्ट की तरह, लेकिन हमारे में नहीं है, ऐसा क्यों?
तो कुछ सवाल, बहुत अहम सवाल उठाए जाते हैं SSC के लिए, क्योंकि लगातार जो बातें हुई कि SSC की भर्ती प्रक्रिया पर सवाल उठाए जाते हैं, क्योंकि जो 2018 की वैकेंसी आई 2021 तक आ गया उसकी मेरिट लिस्ट निकालने में, और उसके बाद मेरिट लिस्ट जो बच्चे तीन साल से ये उम्मीद लगा कर बैठे थे कि हमें वर्दी पहननी है, वर्दी पहनने के इच्छुक थे, वर्दी पहननी थी, और तो ये तीन साल से उम्मीद लगा के बैठे थे कि हमारा, क्योंकि हम लोग पास आउट हैं, मेडिकल पास हैं, फिजिकल पास हैं, रिटर्न पास आउट पास आउट करके बैठे हुए हैं, तो इस उम्मीद में थे कि हमारा नाम भी मेरिट में होगा, हमें कोई बाहर नहीं कर सकता। लेकिन एक क्षण में, एक पल में उनका ये सपना वर्दी पहनने का तोड़ दिया गया मेरिट लिस्ट से बाहर निकालने के लिए। अब पिछले एक महीने से दिल्ली में हैं, दिल्ली में प्रदर्शन कर रहे हैं और पिछले एक हफ्ते से गाजीपुर बॉर्डर पे हैं। सर, ऐसा भी हुआ है कि जो मेरिट जो कट ऑफ आई वो अलग अलग राज्यों की अलग अलग आई, तो उड़ीसा की क्या कट ऑफ थी और क्यों, मतलब आपको क्या लग रहा है किस वजह से मेरिट लिस्ट से आप लोगों को बाहर निकाला गया?
जैसे उड़ीसा है दो क्षेत्रों में विभाजित है, एक तो जनरल डिस्ट्रिक्ट, एक तो नक्सल डिस्ट्रिक्ट। जनरल डिस्ट्रिक्ट और नक्सल डिस्ट्रिक्ट में ये अंतर है, जनरल डिस्ट्रिक्ट में थोड़ा ज़्यादा बंदा कंपटीशन करते हैं, क्योंकि जनरल डिस्ट्रिक्ट में थोड़ा कम पोस्ट रहता है, पोस्ट थोड़ा कम रहता है। इस बार पोस्ट कम था और बंदे थोड़ा ज़्यादा थे, और जो कि नक्सल डिस्ट्रिक्ट में पोस्ट ज़्यादा था और बंदे भी ज़्यादा थे, बल्कि कुछ कुछ जैसे एससी का पोस्ट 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 थोड़ा ज़्यादा था लेकिन बंदे नहीं थे, इसलिए उनका जो मेडिकल फिट थे उनको ज्वाइनिंग मिल गई। बाकी दूसरों की मतलब बंद जितना पोस्ट था उससे ज़्यादा थोड़ा बंदा थे। जैसे SSC ने मतलब वैकेंसी जब निकला, जो रिटर्न पहले रिटर्न का कटअप लिया, उसके बाद वन इस टू टेन में लड़का लिया, फिर जब मेडिकल का टाइम में वो वन इस टू टू में पहुंच गया था, मतलब दो दोनों चरण में इतना लड़का एट परसेंट लड़का बाहर हो गए थे। बाकी जबकि फाइनल में मेडिकल का टाइम में वन इस टू था, तो एक पोस्ट पर दो बंदा फाइट कर रहे थे, तो कटअप आठ नौ मार्क इंक्रीज हो गया। ये कैसे पॉसिबल है जबकि एक पोस्ट में दो बंदा फाइट कर रहे हैं?
तो वो तो वो लोग बोलते हैं ना कि नॉर्मलाइजेशन हम करते हैं, क्योंकि SSC की जो एग्ज़ाम की प्रक्रिया होती है तो कुछ एग्ज़ाम्स के हिसाब से नॉर्मलाइजेशन का वो, वो बताते हैं कि हमने नॉर्मलाइजेशन किया जिस वजह से आपका कट ऑफ में नाम नहीं आया, उन लोगों का नाम आ गया।
जी, नॉर्मलाइजेशन इस बार भी नॉर्मलाइजेशन का कोई समझ में नहीं आ रहा है, उसका कोई भी वो जब SSC ऑफिस में सोलह सोलह मार्च को धरना प्रदर्शन कर रहे थे, वो लोगों ने बताया नॉर्मलाइजेशन थ्रू में किसी का मार्क बढ़ गया, किसी का मार्क कम गया है। ये कैसे हुआ पॉसिबल पूछने से इन्होंने बोलते हैं किसी का पेपर इजी था, किसी का पेपर हार्ड था, जबकि पेपर उन्होंने बना रहे, जो टेंथ लेवल टेंथ क्लास लेवल की पेपर है, उन्होंने किसी हार्ड कैसे हो सकता है?
चलिए, ये बहुत अहम सवाल क्योंकि उठते हैं, क्योंकि आप अगर किसी भी आ, कोई एग्ज़ाम ले रहे हैं, कोई भी प्र, प्र, आ, ले रहे हैं एग्ज़ाम, तो उसमें आप जब एग्ज़ाम बना रहे हैं, पेपर बना रहे हैं, पेपर सेट कर रहे हैं, तो आप एक लेवल का पेपर सेट करें, क्योंकि अब ये दिक्कतें आ रही हैं, क्योंकि आप बोल रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन कर दिया, क्योंकि किसी का पेपर हार्ड था, किसी का पेपर ईजी था, तो हार्ड वाले का अगर चालीस नंबर आया, ईजी वाले के पचास नंबर आया, तो उसको आपने नॉर्मलाइज करके कट ऑफ में ले आया। तो ये सवाल बहुत उठते हैं। हमारे साथ पवनीश यादव मौजूद हैं, छात्र संघ के प्रदेश सचिव हैं, इनसे ही बात करेंगे, उनकी ये भी यहाँ मौजूद है, इनकी किस तरीके से मदद कर रहे हैं वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे। तो थोड़ा इधर आए आप। तो सर बताएं पहले कि आप किस तरीके से इनकी सहायता करेंगे, कितना आप इनके मुद्दों को समझ पा रहे हैं?
जितना कि मैं समझा हूँ, यहाँ पर खड़ा हूँ और जितना मुझे पता चला है, ये एक दो महीने से इन्होंने इनका धरना चल रहा है। दो महीने से अपने इस मुद्दे को लेकर अपना प्रयास कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसको। दिल्ली भी गए, हर जगह ज़िले टू ज़िले कार्य इनका प्रोटेस्ट हो रहा है। जहाँ हमारे लोगों को पता लगा, हम मैं यहाँ पर आया, मुझे कल ही आया, मेरे को यहाँ कल पता लगा, यहाँ मुलाकात हुई काफ़ी लोगों से और बात भी करी और कहा, और मैं और मेरी पार्टी या हमारी पार्टी इन ये तो देखो यहाँ किसान आंदोलन है, यहाँ किसानों के इसमें कुछ वैसे नहीं करेंगे, लेकिन एक पार्टी, एक छात्र प्रदेश सचिव होने की वजह से हम उनका प्रोटेस्ट करेंगे पूरा इस बिल जो इनका जो कार्य चल रहा है ये इनका SSC वाला। और हम आज से सरकार से आपके कैमरे के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, सभी लोगों सोशल मीडिया के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आने वाले कुछ समय में एक हम तारीख फिक्स करेंगे और उस तारीख को हम दिल्ली का घेराव करेंगे। इस जो छात्र यहाँ आ रहे हैं वे उनके साथ और जो आने वाले हैं उन सभी के साथ दिल्ली का घेराव होगा, क्योंकि सेंट्रल की नौकरी जो वैकेंसियाँ हैं, जो एक लाख आ रही वैकेंसी है उसमें से पचास हज़ार दे रहे हैं और बाकी के नहीं दे पा रहे। और इनका जैसे कि आप सभी को पता है कि वैकेंसी एकदम आती जाती रहती है, लेकिन पेपर आते हैं डिले कर देते हैं रेल पेपर। इन इस गवर्नमेंट में क्या है, पेपर बनाते हैं, पेपर इनका लीक हो जाता है, यानी कि इनके हाथ में एक पेपर जो जिसको पेपर करवा रहे हैं, पेपर देंगे, उनके हाथ में एक इनका मजबूती नहीं है, वो पेपर किसको लीक कर देता है नहीं यही नहीं पता पेपर लीक हो गया।
तो ये भी बहुत अहम बात है कि SSC में जो धांधलेबाजी होती है लगातार, क्योंकि मैं प्रक्रिया पर सवाल लगातार उठते हैं कि आपने फॉर्म भरा, वैकेंसी आई, वैकेंसी के फॉर्म आए, फॉर्म भरे, फिर एग्ज़ाम्स की डेट का पता नहीं होता कि आपके एग्ज़ाम के, जैसे कि हम सीए के एग्ज़ाम जानते हैं जून में होंगे, नवंबर में एग्ज़ाम होंगे, सीए, सीपीटी, आईपीसीसी के एग्ज़ाम जो होते हैं, और जो कैट के एग्ज़ाम होते हैं हम जानते हैं नवंबर में कैट के एग्ज़ाम होते हैं, लेकिन SSC के एग्ज़ाम कब होंगे किसी को पता नहीं होता है।